वगैरह उनका भी लेटर आया था, मैं गोवर्धन चरणों में रखाया हूँ, तो उसको भी आप स्वीकार कर लेंगे।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। Tejashwi Yadav की पत्नी राजश्री भगवान के मंदिर पहुंची है ताकि सरकार उनकी बन सके। बता दें कि ये मामला उत्तर प्रदेश का है, जहां विधानसभा चुनाव को लेकर अब पूजा अर्चना की जा रही है। ऐसे में राजलक्ष्मी यादव, जो कि Tejashwi Yadav की बहन है, वो इस वक्त पहुंची हैं बांके बिहारी मंदिर, जो कि वृंदावन के प्रमुख मंदिरों में से एक है। उनके साथ Dimple Yadav भी नजर आ रही है, जो कि अखिलेश यादव की पत्नी है। ऐसे में विधानसभा चुनाव को लेकर इस बार यूपी में सपा की सरकार बन सके, इसको लेकर पूजा अर्चना शुरू हो चुकी है। आपको बताएं कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी Dimple Yadav रविवार की शाम को मथुरा स्थित बांके बिहारी मंदिर पहुंची। यहां उन्होंने दर्शन से पहले सेवायत गोपी गोस्वामी के आचार्यत्व के देहरी पूजन किया। डिम्पल के साथ इस दौरान bihar के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव की बेटी राजलक्ष्मी यादव भी मौजूद थी। बता दें कि Dimple Yadav ने बांके बिहारी के गर्भगृह के बाहर स्थित देहरी को पहले गुलाब जल से धोया, इसके बाद उस पर इत्र लगाया और फिर फूल, रोली और चंदन आदि से वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ पूजा किया। डिम्पल और राजलक्ष्मी ने पूजन करने के बाद डेहरी पर फल और मिठाई अर्पित की। Dimple Yadav और राजलक्ष्मी यादव बांके बिहारी के मंदिर में पूरी भक्ति भाव के साथ नजर आ रही थी। इस दौरान उन्होंने भगवान को अर्पित किए जाने प्रसाद की थाल को पहले सर पर रखा। इसके बाद डिम्पल और राजलक्ष्मी ने पूजन के बाद बांके बिहारी जी के दर्शन भी किए। डेहरी पूजन पर महत्व ये बताया जाता है कि सेवायत गोपी गोस्वामी ने बताया कि सबसे पहले देहरी द्वापर युग में यशोदा मां ने पूजा था। भगवान कृष्ण जब घुटमन चलने लगे और देहरी लांघने के लिए तैयार थे, तब यशोदा ने देहरी पूजन करते हुए मनोकामना मांगी थी, जब भगवान देहरी पार करे तो उनके घुटने में ना लगे, तभी से देहरी पूजन का महत्व माना जाता है। ऐसे में बांके बिहारी मंदिर में देहरी पूजन करने आई डिम्पल ने पूरी भक्ति भाव के साथ भगवान की पूजा अर्चना की, लेकिन चुनावी सरगर्मी के बीच अचानक वृंदावन आना और वह भी तब जब एक दिन पहले अखिलेश यादव मथुरा में चुनावी दौरा कर वापस गए हों, ऐसे में यह चर्चा का विषय बन चुका है। कुछ लोग देहरी पूजन करने के पीछे यूपी के गद्दी पर काबिज होने के लिए मनोकामना मांग रहे हैं, यानी कि ये जो पूजन Dimple Yadav की तरफ से किया गया है, इसको लेकर कहा जा रहा है कि इस बार यूपी में अखिलेश यादव की सरकार बने, गद्दी पर अखिलेश यादव विराजमान हो सके, इसी को लेकर उनकी पत्नी Dimple Yadav की तरफ से ये पूजा अर्चना की गई है। हालांकि अगर हम यूपी विधानसभा चुनाव की बात करें तो इस बार सपा की तरफ से ये दावे किए जा रहे हैं कि इस बार सरकार उनकी ही आएगी और चाहे कुछ भी हो जाए बीजेपी को इस बार हरा कर दिखाना है। और यही वजह है कि अब पूजा अर्चना की भी तस्वीरें निकलकर सामने आ रही है, जिसमें Dimple Yadav अपनी बहू राज लक्ष्मी यादव के साथ पूजा अर्चना करती हुई नजर आई है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।